Hello दोस्तों, Quick IAS में आपका स्वागत है। ज्योग्राफी क्लास की आज ये दूसरी क्लास है और हम लोग भारत का भौतिक विभाजन पढ़ रहे हैं। सबसे पहले हम भारत का भूगोल पढ़ेंगे, इसके बाद हम विश्व का भूगोल पढ़ेंगे और फिर हम पूरे विश्व की मैपिंग भी हम लोग करेंगे अलग अलग, जिससे एक भी क्वेश्चन ज्योग्राफी गलत ना होने पाए। इसी तरह से हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिक्स सारी क्लास हम लोग लगातार आपको देते रहेंगे। बस आप लोग लगातार पढ़ते रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे Telegram link को भी ज्वाइन कर लीजिए जो इसी वीडियो के कमेंट में मैं शेयर कर दूंगा। आप ज्वाइन कर सकते हैं और डेली टेस्ट दे सकते हैं। यूपी, बिहार दोनों एग्जाम को फोकस किया जा रहा है। हम लोग शुरू करते हैं। आज दूसरी क्लास है ज्योग्राफी की। भारत का भौतिक भूगोल हम लोग पढ़ रहे हैं और भारत का भौतिक भूगोल में भारत का भौतिक विभाजन हम लोग पढ़ रहे हैं। बिल्कुल मैप के थ्रू में हम लोग इसको देखेंगे एक एक करके। मैंने कल वाली क्लास में भी बताया था, आज फिर से बता रहा हूँ कि भारत को भौतिक रूप से 6 भागों में बांटा गया है। उत्तर का हिमालय पर्वत क्षेत्र है, गंगा का मैदान है, थार मरुस्थल का क्षेत्र है, और ये आपका पश्चिमी तटीय मैदान है, और ये आपका पूर्वी तटीय मैदान है, और ये आपका प्रायद्वीपीय पठार है। और यहाँ पर दो आइलैंड है, एक लक्षद्वीप और एक अंडमान। तो भारत को टोटल 6 भागों में बांटा गया है, ये आप लोगों को याद रखना है। आज हम लोग दूसरे विभाजन की ओर चलते हैं। भारत का भौतिक विभाजन यहाँ भी देखा गया है। मैंने कल ही बताया था कि हमने जो है अभी तक एक क्लास, जो पहली क्लास हुई थी, हमने उत्तर का पर्वतीय हिमालय क्षेत्र की हमने व्याख्या पूरी कर दी है। आज हमारी क्लास चलेगी भारतीय प्रायद्वीपीय पठार पर। आज हम भारतीय प्रायद्वीपीय पठार के बारे में आपको बताएंगे और भारतीय प्रायद्वीपीय पठार है उसको बिल्कुल मैप के थ्रू हम बताएंगे, जिससे आपके दिमाग में बिल्कुल बातें बैठ जाएं और आपको चीज़ें वो याद रहें। भारतीय जो प्रायद्वीपीय पठार है, अगर हम उसकी बात करते हैं तो भारतीय प्रायद्वीपीय जो पठार है उसमें हमें दो चीज़ें पढ़नी है, एक पठार पढ़ना है और एक पहाड़ियाँ पढ़नी है। दक्षिण भारत का जो आपका ये क्षेत्र है, दक्षिण भारत में ये आपका पूरा पठारी क्षेत्र है और ये पठारी क्षेत्र में पठार भी है, प्लेटून भी है और इसके साथ साथ आपका वहाँ पर माउंटेन पहाड़ियाँ भी हैं, जैसे पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, अरावली, विंध्य, सतपुड़ा, ऐसी बहुत सारी पहाड़ियाँ हैं। तो हमें दोनों पढ़ना है। प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत हमें दोनों चीज़ें पढ़नी है। तो प्रायद्वीपीय पठार का जो वर्गीकरण किया जाता है, क्लासिफिकेशन होता है, वो दो तरह से होता है। एक होता है आपका पठार और एक होता है पहाड़ियाँ। आज हम लोग पहले पठार के बारे में पढ़ेंगे। ये एक पठार का मैप दिखाया गया है। ये पठार की परिभाषा क्या होती है, पहले आप लोग ये लिख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा कि पठार उसे कहते हैं जिसका शिखर मेज के आकार का होता हो। ठीक है, ये पहला कंडीशन होता है पठार के लिए। और दूसरा कंडीशन होता है कि ये पुरानी चट्टान हो, नई चट्टान ना हो। और तीसरा कंडीशन होता है कि ये जो है इसकी जो ऊंचाई होती है ये औसत ऊंचाई 600 मीटर होती है। तो 600 मीटर जिस पठार की औसत ऊंचाई होती है उसी को कहा जाता है पठार कहते हैं, याद रखिएगा। और ये ऊंचा क्षेत्र है और पठार को उच्च भूमि भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। पठार को उच्च भूमि के नाम से भी जानते हैं। आप ये बात नोट कर लें, अगर किताब में अगर कहीं आपको दिखाई दे तो आप उच्च भूमि का मतलब भी पठार ही होता है। तो ये पठार की परिभाषा 3 है, आप इसको जरूर नोट कर लीजिएगा। इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो है आपका ये इसका मेज के आकार का जो है वो शिखर होता है। पर्वतों की तरह ऐसे शिखर नहीं होता है। तो पर्वत में और पठार में यही अंतर है कि इसमें नोकीला शिखर होता है, जिसमें इसमें शिखर नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग भारतीय प्रायद्वीपीय पठार की बात करें तो भारतीय प्रायद्वीपीय पठार को 3 भागों में बांटा जाता है। पहला है आपका मध्यवर्ती उच्च भूमि, और मध्यवर्ती उच्च भूमि में 3 पठार शामिल हैं, बघेलखंड का पठार, मालवा का पठार और बघेलखंड का पठार। जबकि अगर हम बात करें पूर्वी पठार के अंतर्गत तो पूर्वी पठार के अंतर्गत ये 3 पठार शामिल होते हैं। दंडकारण्य पठार है आपका, छोटा नागपुर का पठार है और मेघालय के पठार को पूर्वी पठार कहा जाता है। जैसे यहाँ पे आप देखिए ये लिखा है मध्यवर्ती उच्च भूमि। मध्यवर्ती जो उच्च भूमि है इसमें मालवा का पठार हमें पढ़ना है, बुंदेलखंड का पठार पढ़ना है और बघेलखंड का पठार। ये तीनों पठार को हमें एक साथ पढ़ना है, जिसको एक शब्द में कहते हैं मध्य उच्च भूमि कहा जाता है। ये बिल्कुल भारत के बीच में है। अगर हम ऐसे मैप बनाते हैं तो यहाँ पर मालवा का पठार, यहाँ पर बुंदेलखंड का पठार और यहाँ पर बघेलखंड का पठार, इन तीनों पठारों को क्या कहते हैं? मध्य उच्च भूमि कहा जाता है। और ये आपका मालवा पठार, ये बुंदेलखंड का पठार और ये बघेलखंड का पठार। तो याद रखिएगा ये तीन पठार किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये मध्य उच्च भूमि के अंतर्गत शामिल हैं। इसके बाद है पूर्वी पठार। पूर्वी पठार में भी तीन पठार शामिल हैं, हमने अभी मैप भी देखा है। भारत का जो पूर्वी क्षेत्र है उसमें तीनों पठार शामिल हैं। यहाँ पर है आपका मेघालय का पठार, ये हो गया आपका मेघालय का पठार। झारखंड में आपका छोटा नागपुर का पठार और छत्तीसगढ़ में आपका दंडकारण्य पठार। तो इन तीनों पठारों को क्या कहते हैं? पूर्वी पठार कहा जाता है। इसके बाद है दक्षिण भारत में दक्कन का पठार। ये आपका दक्कन का पठार है। दक्कन के पठार के अंतर्गत तीन पठार शामिल हैं, महाराष्ट्र का पठार, कर्नाटक का पठार और तेलंगाना का पठार। महाराष्ट्र का जो पठार है ये आपका ये क्षेत्र महाराष्ट्र का पठार हो गया, ये हो गया तेलंगाना का पठार हो गया और ये हो गया कर्नाटक का पठार। और इन तीनों पठार को एक शब्द में क्या बोलेंगे? दक्कन का पठार। तो दक्कन के पठार के अंतर्गत तीन पठार आते हैं, आप इनको अच्छे से देख लीजिएगा। दक्कन पठार के अंतर्गत तीन पठार आते हैं। कौन कौन से पठार आते हैं? तो महाराष्ट्र का पठार, कर्नाटक का पठार और तेलंगाना का पठार इसमें शामिल किया गया है।
आगे चलते हैं, मध्य उच्च भूमि के अंतर्गत सबसे पहले हम मालवा पठार की बात करते हैं। याद रखिएगा मालवा के पठार की अगर हम पहले मैप के थ्रू देख लेंगे तो हमें बिल्कुल याद हो जाएगा। तो जो मालवा का पठार है, ये इसका लोकेशन एक बार एग्जाम में पूछा गया कि मालवा का पठार किन दो पहाड़ियों के बीच स्थित है। तो अरावली पहाड़ी और विंध्य पहाड़ी के बीच में जो पठार पड़ता है इसी को कहते हैं मालवा का पठार। तो अगर एग्जाम में पूछा जाए कि मालवा पठार कहाँ पे है तो ये मैप आपके दिमाग में बिल्कुल रहेगा और इसी से आपको बिल्कुल याद हो जाएगा कि मालवा का पठार कहाँ पर है। तो अरावली पहाड़ी और विंध्य पहाड़ी के बिल्कुल बीच में है मालवा का पठार और इसका विस्तार मध्य प्रदेश में है, गुजरात में है और इसका थोड़ा सा हिस्सा जो है राजस्थान में भी पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, इसकी विशेषता जान लेते हैं। अब यहाँ देखो दिया है एक एक पॉइंट में, हम बिल्कुल पॉइंट के थ्रू इसको पढ़ेंगे तो बिल्कुल हमें याद हो जाएगा कि मालवा का पठार विंध्य पर्वत और अरावली पहाड़ी के मध्य में स्थित है। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि मालवा का पठार किन दो पहाड़ियों के बीच है, तो आप अपना अच्छे से बता लोगे क्योंकि मैप दिमाग में है आपके, और ये आपका इसीलिए मैप के थ्रू बताने का प्रयास किया जाता है कि अगर पूछा जाए कि मालवा का पठार किन दो पहाड़ियों के बीच है तो आप बिल्कुल मैप देख सकते हैं, अरावली पहाड़ी और विंध्य पहाड़ी के बीच में ये पड़ता है मालवा का पठार। यह पठार लावा से बना है। लावा मतलब ये लावा से ढका है। लावा मतलब होता है, आगे बताऊंगा अभी इसी क्लास में आगे बताऊंगा मैं, लावा निकलता है किससे, जब ज्वालामुखी क्रिया होती है। और यहाँ पर लावा अगर होगा तो यहाँ पर काली मिट्टी पाई जाएगी। तो काली मिट्टी का क्षेत्र है। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि मालवा के पठार में कैसी मृदा पाई जाती है, तो काली मृदा पाई जाती है। यहाँ बहने वाली प्रमुख नदियाँ कौन कौन सी हैं? बनास है, चंबल है, सिंध है, माही है और बेतवा नदियाँ इस पठार से होकर बहती हैं। इस पठार में गेहूं और चने की खेती सबसे अधिक की जाती है। ये एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो इसको हम अगर पॉइंट देखेंगे तो बिल्कुल याद हो जाएगा। दूसरा पठार है बुंदेलखंड का पठार, और बुंदेलखंड का पठार भी मध्यवर्ती पठार का हिस्सा होता है, मैंने अभी बताया। और यह पठार मालवा पठार के बिल्कुल पूरब में स्थित है। पहले इसकी बता देते हैं, बुंदेलखंड पठार के बारे में बता देते हैं। बुंदेलखंड पठार जो है ये दो स्टेट में फैला हुआ है, यूपी में भी है और एमपी में भी है। अब देखो ध्यान से देखना, यूपी के दक्षिण में है और एमपी के उत्तर में बुंदेलखंड का पठार स्थित है। कभी कभी ऐसे वाक्य बना के भी क्वेश्चन दे देता है। तो याद रखिएगा बुंदेलखंड का पठार कहाँ पर है, तो याद रखिएगा ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों में फैला हुआ है। इसकी विशेषता को जान लेते हैं। यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है, यह मालवा पठार के पूर्व में स्थित है। इसकी स्थलाकृति नीस और क्वार्टरजाइट के गहन अपरदन से विकसित हुई है। इसका मतलब यहाँ पे नीस और क्वार्टरजाइट नामक चट्टानें पाई जाती हैं।
चंबल नदी द्वारा बने महाखड्डों के कारण ही इस प्रदेश को उत्खात भूमि के नाम से जाना जाता है। उत्खात भूमि का मतलब होता है ऊंची नीची भूमि कहा जाता है। इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश के 5 जिले और मध्य प्रदेश के 4 जिले शामिल हैं। याद रखिएगा, बुंदेलखंड पठार में उत्तर प्रदेश के 5 जिले आते हैं और मध्य प्रदेश के 4 जिले उसमें शामिल किए गए हैं। इससे होकर कौन नदी बहती है? तो केन, बेतवा और धसान नदियां इस पठार से होकर बहती हैं और यह पठार सूखा प्रभावित क्षेत्र है, यहाँ पर वर्षा कम होती है। किस पठार में? बुंदेलखंड के पठार में। और बुंदेलखंड पठार में कौन नदी बहती है? तो केन, बेतवा और धसान नदियां बहती हैं। इसके बाद है बघेलखंड का पठार। बघेलखंड का पठार कहाँ पर है? तो ये छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में दोनों जगह पर है। और बघेलखंड का पठार ये लोकेशन है और ये मध्यवर्ती पठार का हिस्सा है। जैसे अगर हम बात करें, ये मालवा का पठार और ये बुंदेलखंड पठार और ये बघेलखंड पठार, और तीनों मध्यवर्ती पठार का हिस्सा माने जाते हैं। यह मैकाल पर्वत से पूर्व और लिखा है यहाँ पे, यह मैकाल पर्वत के पूर्व और सोन नदी के दक्षिण में स्थित है। पूर्वी मध्य प्रदेश और उत्तरी छत्तीसगढ़ में यह फैला हुआ है। इस पठार की प्रमुख नदी सोन नदी है। इस पठार से सोन नदी होकर के बहती है। और इस पठार में जो है चूना पत्थर और बलुआ पत्थर और पूर्व में ग्रेनाइट निर्मित चट्टानें पाई जाती हैं। और पठारी क्षेत्र में चावल की खेती ज़्यादा होती है। इस पठार में चावल की खेती ज़्यादा होती है और इस पठार में लाल और पीली मृदा भी पाई जाती है। याद रखिएगा, पठारी क्षेत्र में खनिज ज़्यादा पाए जाते हैं और काली ये लाल और पीली मृदा यहाँ पर पाई जाती है। अब हम बात करते हैं पूर्वी पठार की। तो याद रखिएगा, अगर पूर्वी पठार आ जाए तो पूर्वी पठार में टोटल 3 पठार शामिल हैं। छोटा नागपुर का पठार है, दंडकारण्य पठार है और मेघालय पठार है। हम सबसे पहले बात करेंगे छोटा नागपुर के पठार की। छोटा नागपुर का जो पठार है ये आपका मेनली ये झारखंड में है, लेकिन इसका विस्तार बिहार में थोड़ा सा पड़ता है, थोड़ा सा पश्चिम बंगाल में पड़ता है और थोड़ा सा इसका हिस्सा जो है छत्तीसगढ़ में भी पड़ता है। छोटा नागपुर का जो पठार है इसमें 98% कोयला पाया जाता है, ये याद रखना है आपको। और इसकी सबसे जो ऊंची चोटी है, मैंने यहाँ बना दिया है बिल्कुल, तो इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वो ये कौन सी है? तो पारसनाथ की पहाड़ी है, या छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। ठीक है, इसके बाद है, इसके बारे में जान लेते हैं क्या है। यह भारतीय प्रायद्वीपीय का उत्तर पूर्वी विस्तार है। यह संपूर्ण झारखंड, उत्तर पूर्वी छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल के पुरुलिया जिले को समाहित करती है। तो ये छोटा सा पश्चिम बंगाल में भी फर्क पड़ता है, झारखंड में इसका सबसे ज़्यादा क्षेत्र पड़ता है और छत्तीसगढ़ के कुछ क्षेत्रों में इसका भी फैलाव देखा जाता है। इस पठार में यह पठार गोंडवाना क्रम की चट्टानों से बना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और गोंडवाना क्रम की चट्टानों में ही क्या पाया जाता है? तो गोंडवाना क्रम की चट्टानों में ही पाया जाता है आपका कोयला। इसीलिए छोटा नागपुर के पठार में 98% कोयला पाया जाता है भारत का, इसीलिए आपको याद रखना है ये।
और इसको रूर प्रदेश भी कहा जाता है। याद रखिएगा, छोटा नागपुर के पठार को रूर प्रदेश भी कहते हैं। और रूर प्रदेश कहाँ है? तो जर्मनी में है। तो जर्मनी के रूर प्रदेश में जैसे कोयला पाया जाता है, वैसे भारत के छोटा नागपुर के पठार में पाया जाता है, इसीलिए इसको रूर प्रदेश कहा जाता है। इस पठार की ऊंचाई कितनी है? तो 300 से 900 मीटर तक देखी गई है। इस पठार की सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ पहाड़ी है। इस पठार में भारत का 98% कोयला पाया जाता है। इस पठार से दामोदर नदी, अजय नदी, उत्तरी कोयल नदी, स्वर्णरेखा नदी आदि नदियां निकलती हैं। इस पठार में चूना पत्थर और अभ्रक जैसे खनिज और भी पाए जाते हैं कोयला के साथ साथ। और इस पठार से बिहार में निकलने वाली प्रमुख नदियां हैं फल्गु है, पुनपुन नदियां भी जैसे नदियां जो पठार से निकल करके छोटा नागपुर के पठार से बिहार में जाकर के बहती हैं। इसके अलावा छोटा नागपुर पठार के अंतर्गत कोडरमा पठार भी शामिल है, छोटा सा उसमें अलग से है। हजारीबाग का पठार उसी में शामिल है, छोटा नागपुर पठार के अंतर्गत आता है। रांची का पठार भी है उसमें और सिमडेगा पठार भी उसी के अंतर्गत शामिल है। तो इतने पठार शामिल है कहाँ पर? तो इसी पठार के हिस्से हैं, छोटा नागपुर के पठार के हिस्से हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं मेघालय का पठार। याद रखिएगा, मेघालय का जो पठार है इसमें तीन पहाड़ियां हैं, गारो, खासी और जयंतिया। तो पहले नंबर पर ये आपका छोटा नागपुर का पठार है, तो पहले गारो पहाड़ी है, फिर खासी पहाड़ी है और फिर जयंतिया पहाड़ी है। तीन पहाड़ियों का जो हिस्सा है इसी को मेघालय या शिलोंग का पठार के नाम से जाना जाता है। एक बात ध्यान दीजिएगा, जो छोटा नागपुर का पठार है ये उसी का ये हिस्सा है, मेघालय का पठार है। जब हमारी पृथ्वी ये इंडियन प्लेट हिमालय ये यूरेशियाई प्लेट से टकराई थी तो छोटा नागपुर के पठार से टूट करके मेघालय का पठार आगे निकल गया और यहाँ पर चला गया, और इन दोनों के बीच में जो गैप हो गया, इस गैप को कहते हैं मालदा गैप या इसी को कहते हैं गारो राजमहल गैप के नाम से जाना जाता है। ध्यान देना, अगर आपसे एग्जाम पूछा जाए कि छोटा नागपुर के पठार और मेघालय के पठार के बीच में गैप को क्या कहते हैं, तो दो नाम से पुकारते हैं। इसे हम मालदा गैप कहते हैं या गारो राजमहल गैप के नाम से भी इसको जाना जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यह गारो खासी जयंतिया पहाड़ियों में विभक्त है। इसमें तीन पहाड़ियां हैं। यहाँ पे लेटराइट मिट्टी पाई जाती है और यह विश्व के सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान यही है। यहाँ सबसे अधिक वर्षा होती है और वो वर्षा का जो क्षेत्र है वो है मासिन राम और चेरापूंजी का क्षेत्र है। इसकी औसत जो ऊंचाई है वो 600 से 900 मीटर के मध्य पाई जाती है। इस पठार में कोयला और नाइट्रेट का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है, ये आपको याद रखना है।
इसके बाद में इस पठार में याद रखिएगा सबसे अधिक वर्षा होती है विश्व की, विश्व की सबसे अधिक वर्षा होती है, और वो गांव का नाम है मासिन राम, जो खासी पहाड़ी में स्थित है, और दूसरा गांव है चेरापूंजी। तो इन्हीं दोनों गांव में विश्व की सबसे अधिक वर्षा होती है, लेकिन वर्तमान में मासिन राम में सबसे अधिक वर्षा होती है। वनस्पतियों के अभाव, याद रखिएगा इस पठार में वनस्पतियों के अभाव के कारण इस पठार में सूखा भी पड़ता है। विश्व में सबसे अधिक वर्षा होने के बावजूद भी इस पठार में सूखा पड़ता है। इसके बाद है दंडकारण्य पठार। दंडकारण्य पठार कहाँ पर है? तो ये आपका छत्तीसगढ़ में है। इसका थोड़ा सा विस्तार जो है उड़ीसा और आंध्र प्रदेश पड़ता है। और यहाँ पर एक बैलाडीला खान है, पहाड़ी है और खान भी है, जहाँ पर लोहे का उत्पादन किया जाता है। तो दंडकारण्य पठार को बस्तर का पठार भी कहते हैं और इस पठार में जो है लोहे का उत्पादन ज्यादा होता है। इसकी विशेषता को अगर हम देखें तो ये साफ साफ लिखा है, इस पठार को बस्तर के पठार से नाम से जानते हैं। इंद्रावती नदी इस पठार को दो भागों में बांटती है। याद रखिएगा इंद्रावती नदी पूछा जाएगा किस पठार में बहती है, तो आपको बताना होगा बस्तर के पठार में। इस पठार में लोहे का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है और यहाँ बैलाडीला पहाड़ नामक पहाड़ी में लोहे का उत्पादन होता है, जैसा मैंने अभी बात किया है। और इस पठार का एक हिस्सा है पारस गांव पठार। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि पारस गांव का पठार कहाँ है, तो ये आपका बस्तर पठार का हिस्सा है। और बस्तर पठार जो है वह एक पहाड़ी भी है, बस्तर की एक पहाड़ी भी है, वो भी इसी पठार का हिस्सा माना जाता है। लेकिन इस पठार की एक विशेषता ये भी है कि ये पठार नक्सल प्रभावित क्षेत्र है। याद रखिएगा बस्तर का पठार नक्सल प्रभावित क्षेत्र भी आता है। इसके बाद है दंडकारण्य का पठार के अलावा इसके बाद हम बात करेंगे दक्कन के पठार की। दक्कन के पठार में याद रखिएगा तीन पठार शामिल हैं, महाराष्ट्र पठार, कर्नाटक का पठार और तेलंगाना पठार। और इन तीनों पठार को एक साथ मिला के क्या बोलते हैं? दक्कन का पठार कहते हैं। बिल्कुल मैप के थ्रू बताया गया है, आपको याद हो जाएगा। महाराष्ट्र पठार की बात करें तो महाराष्ट्र का जो पठार है इसका निर्माण कैसे हुआ है? तो इसका निर्माण हुआ है ज्वालामुखी से। बहुत ध्यान समझिएगा, इसका निर्माण ज्वालामुखी से हुआ है, ये आप याद रखिएगा। ये प्लेट है और ये नीचे जो है ये मैग्मा है, याद रखिएगा ये मैग्मा है और ये है आपका लावा है। तो जब ज्वालामुखी क्रिया होती है तो नीचे से मैग्मा निकल करके और ये ऊपर की ओर फैल जाता है और इसी को हम लावा कहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा आप लोग, बहुत ध्यान समझिएगा। जो प्लेटों के नीचे पाया जाता है उसको मैग्मा कहते हैं और मैग्मा देर में ठंडा होता है, इसलिए मैग्मा के ठंडा होने से जो चट्टान बनती है वो ग्रेनाइट की चट्टान होती है और ग्रेनाइट चट्टान सबसे कठोर चट्टानें होती हैं। अजंता एलोरा जैसी गुफाओं का निर्माण और प्राचीन काल के जो मंदिर बनते थे वो ग्रेनाइट चट्टानों के ही बनते थे, क्योंकि ये चट्टान बहुत कठोर चट्टान होती है। तो मैग्मा के ठंडा होने से ग्रेनाइट चट्टान बनती है, याद रखिएगा।
और जो ये ऊपरी वाला भाग है जिसे हम ब्लैक कलर का दिख रहा है, ये लावा है। और लावा का जो पठार होता है, याद रखिएगा जो लावा होता है यही मैग्मा जब धरातल के ऊपर आ जाता है तो इसी को लावा कहते हैं। और लावा के ठंडा होने से जो चट्टान बनती है वो चट्टान होती है बेसाल्ट। और बेसाल्ट चट्टान जल्दी ठंडी हो जाती है, लावा जल्दी ठंडा हो जाता है, इसलिए कमजोर होती है और इसके टूटने से ही काली मिट्टी बनती है। इसीलिए याद रखना कि जो काली मृदा कहाँ पाई जाती है, तो ये आपका महाराष्ट्र के पठार में पाई जाती है। इसीलिए काली मृदा में कपास का उत्पादन ज़्यादा होता है और इसीलिए महाराष्ट्र और गुजरात कपास के उत्पादन में नंबर 1 पर हैं। दक्कन का पठार में पहला है महाराष्ट्र का पठार। ये महाराष्ट्र का पठार है और ये पूरा जो है लावा से निर्मित है। लावा इसीलिए इसको लावा पठार भी कहते हैं। ये पूरा लावा फैला हुआ है और यहाँ पर काली मृदा पाई जाती है। तो ये पूरा आपका महाराष्ट्र का पठार स्थित है। ये इसकी विशेषता देख लेते हैं। यह पठार दक्कन पठार का हिस्सा है जो बेसाल्ट चट्टानों से बना है। अभी मैंने बताया इस पठार में ज्वालामुखी क्रिया के कारण लावा से निर्मित है और इस पठार में काली मृदा पाई जाती है और यह पठार कपास की खेती के लिए प्रसिद्ध है। लावा की गहराई यहाँ पर 2000 किलोमीटर तक है। इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? 300 से 900 मीटर तक ये ऊंचाई इसकी है। इसके बाद है कर्नाटक का पठार। कर्नाटक पठार दक्कन पठार का हिस्सा माना जाता है और यहाँ पर इस पठार की विशेषता यह है कि इस पठार में लोहे का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है और सोने का उत्पादन होता है। इसीलिए लोहे के उत्पादन में और सोने के उत्पादन में, दोनों उत्पादन में कर्नाटक भारत में प्रथम स्थान रखता है। ये आप लोग याद रखिएगा। इसकी विशेषता देख लेते हैं। कर्नाटक पठार के अंतर्गत मैसूर का पठार, याद रखिएगा, मैसूर का पठार, बंगलुरु का पठार शामिल है। इस पठार में बाबा बुदन की पहाड़ियाँ, सीमोगा की पहाड़ियाँ भी शामिल हैं। इस पठार में लोहे का उत्पादन होता है और इस पठार में कॉफी की खेती की जाती है और यहाँ पर लाल और पीली मृदा पाई जाती है। संपूर्ण कर्नाटक पठार की जो ऊंचाई है वो 300 से 800 मीटर के मध्य देखी गई है। और एक खास बात इसकी यह है कि इस पठार में जो है सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, सोने का उत्पादन होता है। और यहाँ पर सोने की सबसे बड़ी खान का भी नाम है कोलार की खान। ये बंगलुरु के पास कोलार की खान है और कोलार की खान किसके लिए फेमस है, तो ये सोने का उत्पादन यहाँ से होता है। इसके अलावा तुंगभद्रा और कावेरी नदियों के उद्गम स्थल भी इसी पठार में स्थित है। याद रखिएगा, इसी पठार में दोनों नदियां बहती भी हैं। इसके बाद है तेलंगाना का पठार। तेलंगाना का जो पठार है ये आपका, इसमें दो क्षेत्र है। इसमें तेलंगाना पठार में ये पूरा तेलंगाना पठार कहलाता है और इसमें रायलसीमा का पठार भी शामिल है। ये दक्षिण में रायलसीमा का पठार है और ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में दोनों में फैला हुआ है और यहाँ पर यूरेनियम और अभ्रक का उत्पादन ज़्यादा होता है।
यहाँ दिया हुआ है विशेषता इसकी, यह पठार आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में स्थित है। इस पठार की औसत ऊंचाई 300 से 600 मीटर है। इस पठार में यूरेनियम और अभ्रक का उत्पादन ज़्यादा होता है। आंध्र पठार जो है का उत्तरी हिस्सा तेलंगाना का पठार और दक्षिणी हिस्सा रायलसीमा का पठार कहलाता है और इस पठार से कृष्णा नदी बहती है। तो ये हो गया आपका प्रायद्वीपीय पठार का मैंने पूरा हिस्सा मैंने आपको बता दिया है, बिल्कुल मैप के थ्रू चीज़ों को बताया है, विशेषता को अच्छे से बताया है। अब ये मैप आप ये वीडियो अच्छे से देखिएगा, कहीं कोई डाउट हो तो आप पूछेगा, वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट में बताइएगा। और इसी तरह की वीडियो आपको लगातार मिलती रहेंगी। पूरा ज्योग्राफी, हिस्ट्री ज्योग्राफी में बिल्कुल हटा दूंगा, ये मेरा दावा है। बस आप लोग हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए और लोगों से सब्सक्राइब करवाइए, अपने दोस्तों से जुड़िए, उनको टेलीग्राम चैनल को हमारे लाइक आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिए, टेस्ट देते रहिए और आपको इस तरह की जो है वीडियो लगातार मिलते रहेंगे और आप अपनी तैयारी को और अच्छे से मजबूत कर सकते हैं। Okay, thank you.